Welcome dear student, स्वागत है आपका एपिक UMAR यूट्यूब चैनल में। तो आप सबके लिए काफ़ी अच्छी खबर है, सीडीपी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट यहाँ पर काफ़ी गुड न्यूज़ है। CDP CATEGORY CASE का फाइनल डिसीजन आ चुका है, अपलोड हो चुका है वेबसाइट पर। यहाँ पर सीडीपी को रिजर्वेशन दे दी गई है, कितनी रिजर्वेशन किस कोर्स में है वो हम डिस्कस करेंगे वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
यहाँ पर आप देख सकते हैं learned counsel for the BOPEE has also placed on a record copy. यहाँ पर आप देख सकते हो उनको भी यहाँ पर एक रिकॉर्ड कॉपी देनी है jkbopee को। यहाँ पर फाइनल डिसीजन आ चुका है, अब कोई हेयरिंग नहीं होगी। फाइनल डिसीजन आपके सामने ये रहा, यहाँ पर आप देख सकते हो फाइनल डिसीजन यहाँ पर कितनी रिजर्वेशन है। सबसे पहले नीट पीजी की रिजर्वेशन देख लीजिए, 2% दी गई है, टोटल नंबर ऑफ सीट्स 5। और इसका मतलब क्या है, रिमार्क क्लब्ड कैटेगरी का मतलब है यहाँ पर जो है आगे मैं आपको बताऊंगा। क्लब्ड कैटेगरी का मतलब है सीडीपी प्लस जेकेपीएम दोनों को मिला के 2% रिजर्वेशन नीट पीजी के लिए, बाकियों के लिए अलग है। यहाँ पर एमबीबीएस के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो 3% है और ओनली सीडीपी कैटेगरी है और एमबीबीएस के लिए 24 सीटें हैं। उसके बाद BSc NURSING के लिए 23, बीएससी पैरामेडिकल के लिए 17, टेक्नोलॉजी के लिए 2, सीडीपी कैटेगरी ओनली। सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएट में जेकेपीएम प्लस सीडीपी को इकट्ठा क्लब्ड कैटेगरी बनाया गया है। बाकी यहाँ पर गुड न्यूज़ है, डिसीजन आ चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सीडीपी का केस यहाँ पर था और इसमें काफ़ी यहाँ पर ये भी दिया गया हुआ है कि यहाँ पर जो है आपकी सिलेक्शन लिस्ट वो भी शॉर्टली आएगी, इस नोटिफिकेशन में वो भी लिखा गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो BSc NURSING में 3%, बीएससी पैरामेडिकल में भी यहाँ पर आपको रिजर्वेशन दी गई है, टेक्नोलॉजी में रिजर्वेशन है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लास्ट लाइन आप देख सकते हो इंडियन नर्सिंग काउंसिल की 31 दिसंबर लास्ट डेट है। And in the said courses preferences have already offered by the eligible candidates and provisional selection list shortly. तो यहाँ पर यह भी लिखा है स्टूडेंट ने अपनी चॉइसेस लॉक कर दी है, 31 दिसंबर लास्ट डेट है। तो यहाँ पर यही रीजन काउंसलिंग में डिले भी हो रहा था, सिलेक्शन लिस्ट में भी डिले हो रहा था। तो यहाँ पर फाइनल डिसीजन अब आ चुका है, अब कोई ये सब मसला है ही नहीं सीडीपी कैटेगरी का। और यहाँ पर आप देखते हैं शॉर्टली वो भी आ जाएगा। आज यहाँ पर ज्यादा चांस है आने की, अगर आती है मैं आपको अपडेट कर दूंगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये बोपी वालों को भी रिकॉर्ड देना है उनको यहाँ पर अपनी वेबसाइट पर कि कितनी परसेंट रिजर्वेशन है। तो यहाँ पर नीट यूजी के लिए जो यहाँ पर स्टूडेंट सीडीपी वाले थे उनकी यहाँ पर अभी तक काउंसलिंग नहीं हुई थी, वो यहाँ पर सेकंड राउंड में फुल्ली एलिजिबल है आफ्टर this notification. तो आप सबके लिए काफी गुड न्यूज है, फाइनल डिसीजन आ चुका है, आज ही अपलोड हुआ है। ट्वेल्थ बेस का भी जल्दी हो जाएगा, आप यहाँ पर वेट करिए, बस आपको सिर्फ वेट करना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन का अच्छे से पढ़ लो, काफी यहाँ पर ये लॉन्ग नोटिफिकेशन है। तो आप यहाँ पर jkbopee का भी जल्दी आपका सिलेक्शन लिस्ट आएगा।